हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में प्रादेशिक नियोजन रीजनल प्लानिंग के जितने भी भूगोलवेत्ता हैं उसका जियोग्राफी में क्या क्या योगदान है इसको इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। पहला है बेटन मेकाय। बेटन मेकाय 1875 से उन्नीस सौ पंचानवे तक इसका जियोग्राफी में योगदान रहा। इन्होंने प्रादेशिक नियोजन की अवधारणा को विकसित करने का श्रेय बेटन मेकाय महोदय को जाता है। इसे अमेरिकन प्लानर भी कहा जाता है। 1928 में प्रादेशिक नियोजन विषय की वैचारिक आधारशिला इन्होंने रखी थी। इसका प्रमुख बुक है नया अन्वेषण व प्रादेशिक नियोजन का दर्शन शास्त्र, the new of the exploration a philosophy of regional planning इसका प्रमुख बुक था। Philosophy of the regional planning, expedition night a return to region, Appalachian trail, long trail of the south east 2002 में यह बुक पब्लिश हुआ था। अगला है क्लेरेंस पेरी। यह एक अमेरिकन प्रादेशिक नियोजन प्लानर हैं। इसे सोशियोलॉजिकल व लेखक भी कहा जाता है। न्यूयॉर्क सिटी व प्रदेश नगर नियोजन विभाग में इन्होंने कार्य किया था और वहाँ का नगर नियोजन से संबंधित संकल्पना को प्रस्तुत किया था। इस संकल्पना को पड़ोसी इकाई की संकल्पना भी कहा जाता है। यह नेबरहुड यूनिटी के अग्रणी था। रेफरेंस नेशनल और रिटर्न कम्युनिटी लाइफ। इन्होंने मोनोग्राफी लिखा नेचरहुड ऑफ यूनिट उन्नीस सौ उनतीस में इन्होंने मोनोग्राफी लिखा। प्रमुख बुक है housing for the mission age, यह उन्नीस सौ उनचालीस में यह प्रकाशित हुआ। नेचरहुड एंड यूनिटी प्लानिंग इसके प्रमुख संकल्पना है। पड़ोसी इकाई की संकल्पना, नेचरहुड और यूनिट कंसेप्ट इसका प्रमुख संकल्पना है। अगला है पैट्रिक एबरक्रोम्बी, अठारह सौ उन्यासी से उन्नीस सौ सत्तावन तक इसका योगदान रहा। यह अंग्रेजी टाउन प्लानर हैं। इसका प्रमुख व्यवसाय नगर नियोजन में इन्होंने कार्य किया था। उन्नीस सौ तिरालीस में इन्होंने लंदन शहर का नियोजन किया था। उन्नीस सौ चौवालीस में द ग्रेटर लंदन का प्लान बनाया जिसे एबरक्रोम्बी प्लान भी कहा जाता है। इसका प्रमुख बुक है the plan for the city of Kingston of Hull, जो 1945 में यह प्रकाशित हुआ। The book of the modern house इसका प्रमुख बुक है। अगला है कोलिन बुलान। कोलिन बुलान 1907 से 2001 तक इसका योगदान रीजनल प्लानिंग में रहा। यह प्रसिद्ध ब्रिटिश नगर नियोजक हैं।
इसका प्रमुख बुक है ट्रैफिक इन टाउन। इन्होंने urban and transport learning policy पर कार्य किया। यह उन्नीस सौ तिरसठ में इन्होंने इसका प्रमुख बुक ट्रैफिक इन टाउन प्रकाशित हुआ था। अगला है बनेजर हावर्ड अठारह सौ पचास से उन्नीस सौ अंठावन तक इसका योगदान रहा। यह यह एक ब्रिटिश टाउन प्लानर हैं। इन्होंने सर्वप्रथम गार्डन सिटी का आंदोलन के जनक इसे कहा जाता है। अगला है बनेजर हावर्ड अठारह सौ पचास से उन्नीस सौ अट्ठावन तक रीजनल प्लानिंग में इसका योगदान रहा। इसे ब्रिटेन टाउन प्लानर के नाम से जाना जाता है। इन्होंने अपनी बुक के लिए गार्डन सिटी टुमारो शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया था और इन्होंने गार्डन सिटी आंदोलन की इसे जनक कहा जाता है। इसका प्रमुख बुक है tomorrow a principle path to regional reform. अठारह सौ अंठानवे में यह बुक प्रकाशित हुआ और इसे संशोधन garden city to of tomorrow social और अर्बन पर इन्होंने इसका संशोधन किया। अठारह सौ नवासी में town of entry learning association की स्थापना इन्होंने किया था। गार्डन सिटी आंदोलन यूटोपिया से प्रभावित था। यूटोपिया ऐसी सोसाइटी है जो नियर परफेक्ट क्लिनिक के आसपास हैं। इस शब्द को इन्होंने दिया था। इसका प्रमुख बुक है इथोपिया, जो 1516 से में प्रकाशित हुआ। थॉमस और मॉरो ने यह मिलकर इस बुक को लिखा था। इन्होंने गार्डन सिटी की संकल्पना उपनगर को दिया था। अगला है अर्नेट में। अर्नेट में यह जर्मन आर्किटेक्चर तथा नगर नियोजन के प्रमुख लेखक हैं। इन्होंने जर्मन फैक फैट नगर का प्लान तैयार किया था। जिग जैग हाउस की अवधारणा इन्होंने दी थी फ्रैंकफर्ट शहर के लिए। शहर में ब्रिज बनाने की संकल्पना को इन्होंने प्रस्तुत किया था। अगला है ली कॉर्बूसियर। ली कॉर्बूसियर स्विट्जरलैंड फ्रांस के शिल्पकार थे। यह नगर नियोजन वाले के लिए इसे लेखक कहा जाता है। इन्होंने रेडियन सिटी रेडियन सिटी की संकल्पना का प्रतिपादन किया था। यह चंडीगढ़ शहर के वास्तुशिल्पकार थे। चंडीगढ़ शहर का ग्रिडनुमा प्रारूप पर आधारित है। इसे चंडीगढ़ शहर ग्रिडनुमा प्रारूप पर आधारित है। सीबीडी सेक्टर सत्रह में इन्होंने बताया। अगला है सेवकाई वाई माटा अठारह सौ चौवालीस से उन्नीस चौदह सौ बीस तक यह रहा। स्पेशियस एवं अर्बन प्लानर हैं। इन्होंने इसका प्रमुख संकल्पना है द लीनियर सिटी की अवधारणा इन्होंने दी थी। द लीनियर सिटी कॉन्सेप्ट की संकल्पना इन्होंने दिया था। इस संकल्पना की तुलना में इन्होंने इब्नेजेवर हावर्ड की गार्डन सिटी की संकल्पना से की जाती हैं। यह संकल्पना की तुलना हावर्ड गार्डन सिटी से की जाती है। इसका प्रमुख बुक है ला यूनाइटेड लीनियर अठारह सौ चौरानवे को यह प्रकाशित हुआ था। अगला है F A Wright. F A Wright यह अमेरिकन वास्तुशिल्पकार व लेखक हैं। अमेरिका का इन्होंने प्रसिद्ध वास्तुशिल्पकार की संकल्पना जापानीज आर्ट पर इन्होंने कार्य किया था। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.